नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। जैसा कि आपको मालूम है कि मैंने अपने पिछले वीडियो में आप लोगों को बताया था यूपी ट्रिपल एस सी की VDO EXAM की आफिसियल आंसर की और क्वेश्चन पेपर अपलोड हो गया है। बहुत सारे विद्यार्थियों ने मिला भी लिया है। मिलाने के बाद सबसे ज़्यादा वेरिएशन इस पेपर में आया है और विभिन्न कमेंट बॉक्स में और यहाँ इलाहाबाद में बहुत सारे विद्यार्थी रहते हैं, उन्होंने भी मिलाया है और सभी विद्यार्थियों ने बताया कि हिंदी में तो कोई वेरिएशन नहीं हुआ और जो रीजनिंग वाला भाग है उसमें तो उनको पहले से ही शंका थी, अब मालूम था कि इसमें ज़्यादा अच्छा नहीं होगा, लेकिन सामान्य अध्ययन में बहुत सारे विद्यार्थियों के नंबर कम हो गए हैं। और जो विद्यार्थी बता रहे थे कि उनका 120 सही हो सकता है, 125 सही होगा, तो उन सभी विद्यार्थियों के नंबर बहुत ज़्यादा कम हो गए हैं और नेगेटिव मार्किंग से और भी कम हो गए हैं। इसकी संभावित कट आफ के बारे में मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें बताया था कि सामान्य वर्ग की जो कट आफ है वो 98 से 100 के बीच में रहेगी और ओबीसी की जो कट आफ है वो छियानवे से अंठानवे तक रह सकती है, लेकिन अब ऐसा नहीं है क्योंकि जो अब नए आंकड़े आ रहे हैं आफिसियल आंसर की के बाद वो चौंकाने वाले हैं। जहां पर पहले विद्यार्थी बता रहे थे कि हिंदी में उनके जो नंबर हैं 40 से 45 और रीजनिंग में 25 से 30 और सामान्य अध्ययन में 30 से 35, इस हिसाब से जो कट आफ था वो 100 के लगभग था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब हिंदी में ज़्यादा अंतर नहीं आया है। हिंदी में विद्यार्थी बता रहे हैं कि उनके 40 से 42 नंबर हो रहे हैं, लेकिन रीजनिंग में लगभग 25 और सामान्य अध्ययन में भी निगेटिव मार्किंग को हटा करके 25 के लगभग ही बन रहे हैं। ऐसा उन विद्यार्थियों ने बताया है जो बहुत अच्छे विद्यार्थी हैं और जो लगातार प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं। तो इस हिसाब से, से कट आफ जो मैंने बताई थी उससे लगभग 10 प्रश्न कम हो रही है। जो मैंने पहले बताया था वो प्रश्न थे 100 और अब उससे लगभग 10 प्रश्न कट आफ कम होने जा रही है। ऐसा एक विद्यार्थी नहीं है, जितने भी विद्यार्थी हैं सभी विद्यार्थियों के 25 से 30 प्रश्न कम हो गए हैं। और ये मेरा ही आंकड़ा नहीं है, ये आंकड़े कई तरीके से लिए गए हैं। व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक, वीडियोस के कमेंट बॉक्स और यहाँ पर जो विद्यार्थी रहते हैं उनके अनुसार। ये जो समान वर्ग की कट आफ है ये हो सकती है 90 प्रश्न से 2 प्रश्न कम या ज़्यादा, यानी कि 88 से 90 के बीच में। और अगर नंबर की बात करें तो लगभग 175 से 180 के बीच में समान वर्ग की कट आफ हो सकती है। इसी तरीके से अगर अन्य पिछड़ा वर्ग की बात करें तो लगभग 86 से 88 या 170 से 176 ये कट आफ ओबीसी की हो सकती है।
दोस्तों, बहुत भारी अंतर आ गया है पिछले दो दिनों में। और इसी तरीके से अगर हम लोग अनुसूचित जाति की बात करें एससी कैटेगरी की, तो एससी कैटेगरी का जो कट ऑफ है वो 78 से 80 प्रश्न या 160 नंबर, 155 से 160 नंबर इतनी कट ऑफ हो सकती है। और महिला वर्ग की अगर बात करें तो सभी महिलाएं जो अलग-अलग वर्ग की हैं उनको क्षैतिज आरक्षण दिया जाता है, इसलिए अपनी अपनी कैटेगरी में 10 प्रश्न कम कर लें, नंबर नहीं प्रश्न कम कर लें। जैसे अगर किसी महिला के 80 प्रश्न हैं तो समान वर्ग की जो कट ऑफ है वो 90 है और समान वर्ग की महिला है तो उसका 80 प्रश्न पे होने की संभावना है। इसी तरीके से अगर अन्य पिछड़ा वर्ग की कोई महिला विद्यार्थी है तो अगर अन्य पिछड़ा वर्ग की कट ऑफ अट्ठासी रहती है तो यहाँ पर 78 हो जाएगी महिला ओबीसी की। तो दोस्तों, अगर पेपर आउट नहीं हुआ है, कोई अनियमितता नहीं हुई है तो ये कट ऑफ होनी चाहिए। आप लोगों का क्या विचार है, आप लोगों के अनुसार क्या ऐसा हो सकता है, आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई आज की अपडेट और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दें। अगर आप लोग किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।